तो दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं एक जापानीज मांगा Re/Member के ऊपर बेस्ड सेम नाम की मूवी को, जो कि Netflix के ऊपर हाल ही में रिलीज हुई है। मूवी काफी इंटरेस्टिंग है, काफी बढ़िया कॉन्सेप्ट है, उम्मीद करता हूं कि आपको जरूर पसंद आएगी। और हाँ, मूवी के अंदर एक PostCredit Scene भी है तो उसको मिस मत करना, क्योंकि अगर उसको नहीं देखा, उसकी थ्योरीज को नहीं समझा, तो पूरी की पूरी मूवी को देखना ही वेस्ट हो जाएगा। मैंने काफी डिटेल में बात करी है, काफी इंटरेस्टिंग चीजें समझाई है, तो आपको जरूर मजा आने वाला है। और यार मैंने इंस्टाग्राम पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज लाइव करी है, अगर आपने उसको अभी नहीं देखा है तो क्या कर रहे हो, जल्दी से जाकर देख लो। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन comment में मिल जाएगा। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की शुरुआत में हमको एक छोटी बच्ची को दिखाया जाता है जो कि रात के वक्त अपनी डॉल के साथ भाग रही होती है और फिर भागते हुए वो अपने घर के अंदर जाकर छुप जाती है। लेकिन तभी अचानक से वहां पर कुल्हाड़ी लेकर एक व्यक्ति आता है जो कि उस बच्ची के बॉडी के टुकड़े कर देता है। और यहाँ पर हम देख पाते हैं कि जब वो ऐसा कर रहा होता है तो उस बच्ची के खून के कुछ छींटे उसकी डॉल के ऊपर गिर जाते हैं। जिसके बाद अगले सीन में पुराने न्यूज़पेपर के जरिए ये पता चलता है कि ये घटना बारह अगस्त 1947 की है और उस रात के बाद से ही बॉडी सर्च नाम का खेल शुरू हो गया था, जिसके अंदर उस बच्ची की स्पिरिट हर साल 12 अगस्त की रात को कुछ स्टूडेंट्स को चुनती थी और फिर उन स्टूडेंट्स का काम उस लड़की के कटे हुए बॉडी पार्ट्स को ढूंढकर एक कॉफिन के अंदर रखने का होता था। और जो व्यक्ति ऐसा नहीं कर पाता था वो हमेशा के लिए इस बॉडी सर्च गेम में फंसकर रह जाया करता, यानी कि एक लूप की तरह। अब इसके बाद में अगला सीन हमको प्रेजेंट टाइम का दिखाया जाता है और यहाँ पर हम Asuka नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि सुबह सुबह रेडी होकर अपने स्कूल जाती है, जहां पर रास्ते में हमको Asuka के क्लास के कुछ स्टूडेंट्स की बातों से ये पता चलता है कि Asuka के एक भी दोस्त नहीं है, क्योंकि शायद वो एक इंट्रोवर्ट लड़की थी। जिसके बाद में जब वो रास्ते में होती है तो उसे एक कैट नजर आती है जो कि अगले ही पल एक बस के नीचे आकर खत्म हो जाती है। जिसके बाद में Asuka अपने स्कूल पहुंचती है, जहां पर हमको पता चलता है कि उसके क्लास के अंदर सोता नाम का एक डरपोक लड़का है जिसे क्लास के कुछ स्टूडेंट्स अक्सर बुली किया करते थे। जिसके बाद लंच टाइम में सभी स्टूडेंट्स ग्रुप बनाकर लंच कर रहे होते हैं, लेकिन Asuka का कोई दोस्त ही नहीं था, इसलिए वो अपना लंच बॉक्स लेकर स्कूल के प्लेग्राउंड में चली जाती है, जहां पर उसे सामने के कुएं से ढेर सारे हाथ निकलते हुए दिखाई देते हैं, जिसको देखकर वो काफी शॉक्ड हो जाती है। लेकिन फिर अगले ही पल वो सभी हाथ गायब हो गए थे। जिसके बाद में Asuka वापस से स्कूल के अंदर जाने लगती है, लेकिन तभी फिर से उसे पीछे से एक बच्ची की आवाज सुनाई देती है जो कि ये बोलती है कि प्लीज मेरी बॉडी ढूंढ दो। लेकिन Asuka जब पीछे मुड़कर देखती है तो वो बच्ची वहां से गायब हो गई थी। और दोस्तों ये वही मूवी की शुरुआत वाली बच्ची होती है जो कि अब एक स्पिरिट बन चुकी है, यानी कि वो अपने अगले शिकार या फिर ये कहें कि खेल खेलने के लिए बच्चों को चुन रही थी। जिसके बाद अगले सीन में Asuka अपने घर आ गई थी और फिर तभी अचानक से उसके मोबाइल पर एक अननोन नंबर से मैसेज आने लगते हैं, जिसमें यह लिखा होता है कि क्या तुम जानती हो कि Red Person रेड क्यों होते हैं, क्योंकि उनको ब्लड में सोक किया जाता है और अगर तुम भी पकड़ी गई तो तुम्हें भी ब्लड में सोक किया जाएगा। और अब इन मैसेजेस को पढ़कर Asuka इतनी डर जाती है कि वो मोबाइल को टेबल पर फेंक कर सोने चली जाती है।
अब तभी अचानक से ही हम ये देखते हैं कि जैसे ही रात के बारह बजते हैं तो Asuka अपने स्कूल के चर्च के अंदर पहुंच जाती है, जहां पर उसके अलावा उसके क्लास के चार और स्टूडेंट होते हैं, जिनके नाम यहाँ पर Takahiro, सोता, रिए और रूमिको थे। और साथ ही साथ यहाँ पर आत्सुशी नाम का भी एक लड़का होता है जो कि कुछ साल पहले Asuka और बाकी चारों के साथ इन्हीं के क्लास में पढ़ता था, लेकिन फिर बाद में उसने स्कूल आना ही बंद कर दिया। यानी कि यहाँ पर इन छह स्टूडेंट में से जो पांच स्टूडेंट होते हैं वो करंटली एक साथ एक ही क्लास में पढ़ रहे थे। लेकिन यहाँ पर आत्सुशी काफी टाइम पहले ही ये स्कूल छोड़ चुका था, लेकिन फिर भी ना जाने कैसे वो इनके साथ यहाँ पर पहुंच गया। खैर अभी यहाँ पर ये लोग सोच ही रहे होते हैं कि ये अचानक से स्कूल में कैसे पहुंच गए कि तभी आत्सुशी वहां से बाहर की तरफ जाने लगता है। लेकिन फिर अगले ही पल वहां पर उसी छोटी बच्ची की स्पिरिट आकर आत्सुशी की बॉडी के दो टुकड़े कर देती है, जिसके बाद वो स्पिरिट रूमिको को भी मार डालती है। फिर Asuka और बाकी बचे हुए स्टूडेंट्स वहां से भागकर लाइब्रेरी में जाकर छिप जाते हैं, लेकिन फिर खून से लथपथ उस बच्ची की स्पिरिट बारी बारी से इन सभी को खत्म कर देती है। जिसके अगले सीन में Asuka अगली सुबह अपने बेडरूम में उठती है, जहां पर उसे लगता है कि उसने पिछली रात को कोई बुरा सपना देखा होगा और इसलिए वो रेडी होकर अपने स्कूल जाने लगती है, जहां पर उसे रास्ते में वापस से वही सब चीजें नजर आती हैं जो कि उसने पिछले दिन देखी थी, यानी कि वो एक लूप में ऑलरेडी फंस चुकी थी और इस बच्ची की स्पिरिट ने उसको अपने खेल के लिए चुन लिया था। साथ ही साथ वो पांच स्टूडेंट भी यहाँ पर सेलेक्ट हो चुके थे। अब पिछले दिन की ही तरह इस बार भी वो बिल्ली बस के नीचे आकर खत्म हो जाती है। जिसके बाद में जब Asuka स्कूल पहुंचती है तो वहां पर Takahiro और पिछली रात वाले बाकी चार स्टूडेंट्स की बातों से पता चलता है कि उन्हें भी पिछली रात की सारी बातें याद थी। और फिर इनमें से सोता बताता है कि उसने ऑनलाइन research करी है, जिससे उसको पता चला है कि ये लोग बॉडी सर्च नाम की एक गेम में फंस चुके हैं और जब तक ये लोग उस छोटी बच्ची यानी कि Red Person के बॉडी के सभी आठ टुकड़ों को नहीं ढूंढ लेते और उनको कॉफिन में नहीं रख देते, तब तक ऐसे ही हर दिन रिपीट होगा। यानी कि अब ये लोग एक मर्डरस टाइम लूप में फंस चुके थे, जो कि मेरे हिसाब से काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है यहाँ पर। और यहाँ पर जब ये लोग ये सारी बातें कर रहे होते हैं तभी वहां इनके स्कूल का लाइब्रेरियन आ जाता है, जो कि इनकी बातों को सुनकर ऐसे बिहेव करता है जैसे कि वो कोई सच जानता हो। जिसके बाद अगले सीन में ये पांचों स्टूडेंट्स रात के बारह बजे वापस से स्कूल पहुंच जाते हैं और पांचों इसलिए क्योंकि वहां पर जो आत्सुशी था वो दूसरे स्कूल में था, या फिर ये कहें कि वो स्कूल आता ही नहीं था। और अब ये आत्सुशी को भी अपने साथ Red Person के बॉडी पार्ट्स को ढूंढने को बोलते हैं, लेकिन वो इस गेम में पार्टिसिपेट करने से मना कर देता है, जिसके बाद से ये लोग Red Person की बॉडी ढूंढने में लग जाते हैं। अब Takahiro क्लासरूम में लाइट्स ऑन करके Asuka के साथ बॉडी पार्ट्स को ढूंढने लगता है और फिर उनको Red Person का एक कटा हुआ हाथ मिल जाता है, लेकिन तभी वहां पर Red Person आ जाती है, जिसके बाद Takahiro उसको डिस्ट्रैक्ट करता है और Asuka उस हाथ को रखने के लिए चर्च में रखे हुए कॉफिन की तरफ भागती है। लेकिन इसी बीच Red Person बारी बारी से Takahiro समेत बाकी सभी स्टूडेंट्स को खत्म करके Asuka की तरफ बढ़ती है, लेकिन लकीली Asuka ने उस हाथ को कॉफिन के अंदर रख दिया था, जिसके बाद अगले ही पल Red Person उसको भी खत्म कर देती है। ऑब्वियसली यहाँ पर आठ पार्ट्स थे, लेकिन उसने एक ही पार्ट को कलेक्ट किया था।
अब ये लोग वापस से अगली सुबह में पहुंच जाते हैं और इस बार रास्ते में जाते वक्त Takahiro और Asuka साथ मिलकर उस बिल्ली को बचा लेते हैं। यानी कि इस बार इन्होंने इस लूप के अंदर एक चीज डिफरेंट करी, जिसके बाद में वहीं पर रूमिको और रिया भी आ जाती हैं जो कि काफी खुश होती हैं, क्योंकि पिछली रात इन लोगों ने टीम वर्क करते हुए Red Person के एक बॉडी पार्ट को ढूंढ लिया था और फिर यहीं से इन सभी की Asuka के साथ अच्छी दोस्ती हो जाती है, जिससे Asuka मनी मन काफी खुश थी। फिर अगले सीन में हमें Takahiro और उसके फ्रेंड की बातचीत से ये पता चलता है कि कुछ साल पहले बास्केटबॉल खेलते वक्त आत्सुशी के लेग में इंजरी हो गई थी, जिसको ठीक होने में काफी लंबा वक्त लग गया और इसी दौरान वो इतना डिमोटिवेट हो गया था कि ठीक होने के बाद भी ना उसने कभी दौड़ने की कोशिश करी और ना ही वापस से स्कूल ज्वाइन किया। खैर अब यहाँ पर Asuka, Takahiro और बाकी के तीनों स्टूडेंट्स को पुराने न्यूज़पेपर के जरिए ये पता चलता है कि 30 साल पहले इनके स्कूल के पास में ही एक घर के अंदर किसी ने मीको नाम की एक छोटी बच्ची के बॉडी को काटकर स्कूल के इधर ही फेंक दिया था, जिसके बाद में पुलिस वालों को उस बच्ची के बॉडी पार्ट्स तो मिल गए थे लेकिन उन्हें कभी भी उसका सर नहीं मिल पाया, जिससे ये लोग समझ जाते हैं कि Red Person कोई और नहीं बल्कि मीको की ही स्पिरिट है। जिसके बाद में सोता Red Person को उलझाए रखने का एक काफी शानदार प्लान बनाता है, जिसके अकॉर्डिंग ये लोग पूरे स्कूल में फुल साउंड पर म्यूजिक बजाएंगे, जिससे Red Person इनकी आहट को सुनकर इन्हें ढूंढ नहीं पाएगी और फिर ये लोग वॉकी टॉकी पर एक दूसरे से कनेक्टेड रहेंगे और Red Person के सभी बॉडी पार्ट्स को ढूंढ लेंगे। जिसके बाद में सभी लोग सोता के प्लान को फॉलो करते हुए कुछ ही रातों में Red Person के सर और एक टांग को छोड़कर उसके बाकी सभी बॉडी पार्ट्स को ढूंढ लेते हैं। यानी कि यहाँ पर ऐसा था कि सारी चीजें रीसेट नहीं होती, लाइक एक बार एक बॉडी पार्ट को ढूंढ लिया तो ढूंढ लिया, बाकी चीजों को चेंज करना चाहो तो आप कर सकते हो। और फिर एक रात Takahiro को Red Person की टांग भी मिल जाती है, लेकिन वो काफी घायल हो चुका था, जिसके बाद में आत्सुशी उसके पास में आता है और वो उससे टांग लेकर भागते हुए कॉफिन में जाकर रख देता है। अब इसके बाद में अगला दिन पार्टी का होता है, क्योंकि अब इनको बस Red Person के सर को ही ढूंढना था और अब यहाँ पर आत्सुशी भी इन पांचों का फ्रेंड बन चुका था, इसलिए ये सभी लोग साथ में खूब एंजॉय करते हैं। फिर ये लोग अब उसी घर में जाते हैं जहां पर मीको को मारा गया था, जहां पर इन्हें मीको की बनाई हुई एक ड्राइंग मिलती है, जिसको देखकर ये लोग ये समझ जाते हैं कि मीको अपने माँ बाप के कंपैरिजन में अपने डॉल से ज्यादा क्लोज थी। और फिर इन्हें यह भी पता चलता है कि मीको दिमागी रूप से थोड़ी सी बीमार थी, इसलिए वो स्कूल नहीं जाया करती थी और इसी घर में रहकर उसका ट्रीटमेंट किया जाता। यानी कि मीको उस डॉल को ही अपना एक लौता फ्रेंड माना करती थी, जिसका नाम उसने एमिली रखा हुआ था। जिसके बाद में इन लोगों को पास की ही एक वॉल में कुछ गड़बड़ लगती है, इसलिए ये लोग उसे तोड़ देते हैं। अब उसके अंदर उन्हें शॉकिंगली मीको की डॉल एमिली नजर आती है, जिसके ऊपर अभी भी मीको का खून लगा हुआ था। और फिर अगले ही पल वहां पर मीको की स्पिरिट आती है, जिसको देखकर ये लोग वहां से भागकर बाहर आ जाते हैं। जिसके बाद उस रात जब ये लोग बॉडी सर्च गेम में पहुंचते हैं तो वहां पर इन्हें एक शैडो के जरिए नजर आता है कि मीको की स्पिरिट यानी कि Red Person अपनी डॉल एमिल के साथ मर्ज होकर एक बहुत बड़े से क्रीचर में बदल गई है, जिसको देखकर ये सभी भागने लगते हैं और इस भागने की हड़बड़ी में Asuka और रिये को छोड़कर बाकी सभी की मौत हो जाती है। जिसके बाद वो क्रीचर आकर रिये को खा जाता है, जिसके बाद में अकेली Asuka बचती है, जो कि भागने के दौरान बालकनी से नीचे गिरकर खत्म हो जाती है। फिर अगले दिन जागने पर जब Asuka स्कूल जाती है तब वहां पर Takahiro, सोता, रूमिको को छोड़कर क्लास में किसी को भी रिये के बारे में कुछ याद ही नहीं रहता ऊपर से रजिस्टर के अंदर भी उसका नाम गायब हो चुका था, जिसको देखकर ये लोग समझ जाते हैं कि उस क्रीचर के द्वारा खाए जाने पर असल दुनिया के अंदर रिए का अस्तित्व मिट गया था। जिसके बाद आस्का लाइब्रेरियन के पास जाकर उससे उस बॉडी सर्च गेम के बारे में पूछती है, जो कि उसको बताता है कि उसने भी अपने स्कूल टाइम में बॉडी सर्च गेम खेला था और इस गेम की खासियत ये है कि जैसे ही ये गेम खत्म होगा आप अपने उन सभी फ्रेंड्स को भूल जाओगे जिनके साथ मिलकर आपने बॉडी सर्च गेम खेला होगा। लेकिन लाइब्रेरियन को इस गेम के बारे में इसलिए याद था क्योंकि उसे उसकी फ्रेंड ने गेम खत्म होने से पहले एक किताब दी थी जो उसे स्कूल खत्म होने के कई सालों बाद मिली और फिर उस बुक को देखते ही उसे वो लड़की याद आ गई, जिसको सुनकर आस्का काफी दुखी हो जाती है क्योंकि अब वो अपने दोस्तों को वापस से खोने वाली थी जो कि उसने नए नए बनाए थे। जिसके बाद आस्का शाम में Takahiro को इसके बारे में बता देती है, जिस पर वो उसे अपना बैज देता है ताकि गेम खत्म होने के बाद में जब आस्का उसे देखे तो उसे सब कुछ याद आ जाए। जिसके बाद अगले सीन में सभी लोग बॉडी सर्च गेम में पहुंच चुके होते हैं, जहां पर इनके मन में ये ख्याल आता है कि हो सकता है कि Red Person का कटा हुआ सर उस क्रीचर के सर के अंदर होगा, इसलिए अब ये लोग उस क्रीचर का गला काटने की तैयारी में लग जाते हैं। और इसी दौरान Takahiro ये बोलता है कि अब वो समझ चुका है कि Red Person ने इन छह लोगों को ही बॉडी सर्च गेम के लिए क्यों चुना, क्योंकि असल में Red Person यानी कि मीको भी इन छह लोगों की तरह ही लोनलीनेस का शिकार थी और इसलिए यहाँ पर ये जो क्रीचर है वो लोनलीनेस को दर्शाता है। जिसके बाद में ये सभी लोग समझ जाते हैं कि इन्हें दुखी रहने के बजाय अपने अकेलेपन से खुद ही फाइट करना होगा। और तभी वहां पर वो क्रीचर आ जाता है जिससे ये लोग साथ मिलकर फाइट करते हैं, जिसके अंदर आस्का को छोड़कर बाकी सभी खत्म हो जाते हैं। लेकिन क्रीचर का सर कटने की वजह से अब आस्का Red Person के सर को ले जाकर कॉफिन में रख देती है। अब अगली सुबह जब आस्का की आंख खुलती है और वो स्कूल पहुंचती है तो वहां पर रिए, सोता, Takahiro, रूमिको और आत्सुशी वापस आ चुके थे, लेकिन किसी को भी कुछ याद नहीं था। अब इसके बाद में आस्का जब असेंबली के लिए जाने लगती है तो उसकी पॉकेट से Takahiro का वही बैज निकलकर गिर जाता है, जिसको Takahiro देख लेता है और फिर उसे सब कुछ याद आ जाता है। जिसके बाद वो उस बैज को आस्का को भी दिखाता है, जिससे उसको भी सब कुछ याद आ जाता है और इस तरह से ये दोनों वापस मिल जाते हैं। एंड I am sure कि ये बाकी चार लोगों को भी अपनी चीजें याद दिला देंगे। लेकिन ये मूवी यहाँ पर अभी खत्म नहीं होती। यहाँ पर एक PostCredit Scene भी आता है जहां पर शुरुआत में आस्का ने जो एक कुआं देखा था जहां से कई सारे ब्लडीड हैंड बाहर आए थे, तो जो कैमरा होता है वो धीरे धीरे कुएं के नीचे जाकर फोकस करता है, जहां पर हम एक फटे हुए न्यूज़पेपर को देख पाते हैं जहां पर एक हेडिंग होती है और वहां पर मीको के डेथ के बारे में लिखा हुआ था। लेकिन लेकिन यहाँ पर होता यह है कि धीरे धीरे न्यूज़पेपर के ऊपर खून लगना शुरू हो जाता है और जो मीको का फेस होता है वो किसी और लड़की से चेंज हो जाता है जो कि उसकी ही एज की थी, यानी कि आठ साल की। और वहां पर नेम लिखा हुआ था आस्का का। जी हाँ, आस्का का नाम वहां पर लिखा हुआ था जो कि मारी गई थी, वो भी अम्यूजमेंट पार्क के पास। और ये वही अम्यूजमेंट पार्क है जहां पर वो और Takahiro बचपन में जाया करते थे।
और बीच में इनकी एक ऐसी कॉन्वर्सेशन भी होती है जहां पर इसके बारे में बात की गई थी, लेकिन यहाँ पर Asuka ने उसको चुप करवा दिया था। यानी कि अब ये लूप वापस से शुरू होने वाला है और यहाँ पर अब की बार जो Red Person होगा वो कोई और नहीं बल्कि Asuka होगी। यानी कि एक बात तो पक्की है, जैसे कि मीको के बॉडी पार्ट्स को ढूंढने का काम यहाँ पर कुछ बच्चों को दिया गया था, यानी कि जिनको चूज किया जाता है, और ऐसे ही अब यहाँ पर कुछ और बच्चों को चूज किया जाएगा जो कि Asuka के बॉडी पार्ट्स को ढूंढेंगे। और यहाँ पर जो न्यू Red Person होगा, या फिर ये कह सकते हैं ये डेविल भी हो सकता है, जो कि Asuka की ब्लडीड बॉडी के अंदर होगा, क्योंकि आई डोंट थिंक सो कि Asuka यहाँ पर इतनी बुरी है या फिर मीको भी यहाँ पर इतनी बुरी रही होगी जो कि ऐसा करेगी। तो मेरे ख्याल से ये डेविल हो सकता है या फिर जिस किसी ने भी ऐसा किया है। और बूम, इसी के साथ में Re/Member मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी Re/Member मूवी की कहानी। अब यहाँ पर हम कुछ थ्योरीज के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली कि ये लूप शुरू कैसे हुआ। तो इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा डिटेल में तो बताया नहीं गया है, लेकिन कुछ सटल हिंट्स यहाँ पर शुरुआत में ही थे। तो मीको जो थी वो इस मूवी के शुरू होने से 30 साल पहले के करीब मारी गई थी, लेकिन जो शुरुआती Credits होते हैं ना, उसके अंदर एक सिमिलर केस दिखाया गया था 1947 का, जहां पर जो किलर होता है जिसको जब अरेस्ट किया गया था वो मिस्टीरियसली डिसअपियर हो गया था। और इस मूवी के अंदर जो लाइब्रेरियन था वो अपने थर्टीज में था और उसको थोड़ी बहुत मेमोरीज याद थी। तो रूल्स के हिसाब से आप जब भी इस लूप को ब्रेक करते हो या सॉल्व करते हो तो आपको इस पूरी चीज की मेमोरी जो होती है वो आपके दिमाग से मिट जाती है। लेकिन यहाँ पर एक बात थी कि लाइब्रेरियन को एक ऐसी फीलिंग थी कि वो जो लड़की थी वो उससे काफी क्लोज था, यानी कि शायद से ऐसा हो सकता है कि ये लड़का मीको से जुड़ा हुआ होगा। अब जैसे कि जब Asuka ने इस लूप को ब्रेक किया तो उसकी फोटो न्यूज़पेपर के अंदर आ गई, ऐसे ही मेरे ख्याल से मीको के साथ में भी हुआ होगा। And I am hundred percent sure जो जो यहाँ पर विक्टिम होता है उसने कभी ना कभी यहाँ पर इस लूप को ब्रेक किया है। ऐसे ही मीको ने इस लूप को ब्रेक किया होगा, तभी वो यहाँ पर अगली विक्टिम बन गई थी, क्योंकि उसको ये सारे के सारे जो इवेंट्स थे वो अपने सीनियर ईयर में याद आए थे। जैसा कि हमको पता है कि सॉल्व करने के बाद आप अगर किसी भी चीज को देख लेते हो जो कि इस गेम से जुड़ा होता है तो आपको उसकी मेमोरी याद आ जाती है। यानी कि मीको और लाइब्रेरियन शायद से दोस्त थे, जैसे कि फिलहाल मूवी के अंदर Takahiro और Asuka हैं। और ये जो चीज हो रही है ना, यानी कि ये जो लूप है वो 1947 से ही होता आ रहा है। तो शायद से हो सकता है कि यहाँ पर कोई occultist time travelling serial killer है, या फिर जो ओरिजिनल किलिंग थी ना वो एक रिचुअल के जरिए हुई होगी, जिसके जरिए उसके पास में कुछ पावर्स आ गई होंगी, जिसके जरिए वो टाइम के अंदर बार बार एस्केप कर जाता है। क्योंकि जो शुरुआती न्यूज़पेपर कटिंग थी वहां पर यह मेंशन किया गया था कि जो किलर था वो मिस्टीरियसली डिसअपियर हो गया था। अब या तो ये है कि किलर ने डेविल की यहाँ पर पूजा वगैरह करी होगी, जिसके चलते उसको ये पावर्स मिल गई होंगी, और डेविल यहाँ पर इन सब की सोल्स को लिया करता था, यानी कि जो विक्टिम्स होते थे, और जो किलर था वो डेविल के लिए काम करता होगा, जिसके पास में टाइम लूप की पावर होगी, जो कि बार बार टाइम में जाकर नए नए बच्चों को मार दिया करता होगा। यानी कि मीको की स्पिरिट वो पहली विक्टिम नहीं है जिसके साथ में ऐसा हुआ होगा, क्योंकि ये 1947 से होता आ रहा था। तो मेरे हिसाब से होता यह है कि जब भी इस बॉडी सर्च गेम को कोई जीत जाता है, जैसे कि जो भी सिलेक्टेड मेंबर्स है उनमें से जो जीत गया वही यहाँ पर किलर का या फिर डेविल का अगला विक्टिम हो जाता है, और इसलिए ही यहाँ पर Asuka की न्यूज़पेपर कटिंग वहां पर आ गई थी।
और यही रीजन है कि सभी की जो मेमोरीज होती हैं उनको मिटा दिया जाता है। और ये बॉडी सर्च जो है ना एक सिलेक्शन मैकेनिज्म है और यहाँ पर जो अमनेशिया वगैरह होता है उससे क्राइम और सारी चीजें बहुत ही आसानी से छुप जाती हैं और कंटिन्यूज्म यहाँ पर रहता है। लेकिन ये वाला लूप थोड़ा सा अलग है क्योंकि Asuka ने पहले ही Takahiro का जो बैच था वो अपने पास रख लिया था, जिसके बाद उसको सब कुछ याद आ गया। इनफैक्ट उसके सारे दोस्तों को सब कुछ याद आ गया था जो कि वहां पर हुआ था, जिससे मुझे ये लगता है कि जो प्रीवियस जितने भी लूप्स हैं वो पार्ट है किसी बड़े लूप का और यहाँ पर पक्का से कोई ना कोई सीक्वल जरूर आएगी जहां पर हमको इन सारी चीजों के बारे में पता चलेगा कि असल में ये शुरुआत हुई कैसे थी और जो ओरिजिनल विक्टिम था या फिर थी वो कौन था, किलर कौन था, यहाँ पर क्या रिचुअल हुए हैं या फिर ये क्या हुआ है, कोई अकल्ट है यहाँ पर, कोई ग्रुप है या फिर क्या है, क्योंकि यहाँ पर ऐसे टाइम लूप की पावर्स किसी को भी ऐसे नहीं मिल सकती। और ये भी हो सकता है कि Takahiro और Asuka का यहाँ पर कोई ना कोई पास्ट में कुछ हुआ होगा, क्योंकि जब वो कॉन्वर्सेशन हुई थी ना जहां पर वो पास्ट में मेले में गए थे तो यहाँ पर Asuka ने उसको चुप कर दिया था, यानी कि ये दोनों पहले से ही एक दूसरे को जानते थे। यानी कि यहाँ पर कुछ ना कुछ चीजें जरूर ऐसी हैं जो कि हमसे छिप रही हैं और हमको अभी नहीं बताई गई हैं। हो सकता है कि सीक्वल के अंदर यहाँ पर चीजें जरूर बताई जाएंगी। या फिर मेरी एक और थ्योरी ये कहती है कि ये मूवी ही बकवास है और यहाँ पर जो भी कुछ हुआ वो खाली हाइप के लिए था, यानी कि मूवी इतनी कंफ्यूजन भरी कर दो ताकि लोग इसके बारे में बात करेंगे, ताकि मूवी फेमस हो जाए और उसका सीक्वल बना दिया जाए। लेकिन यहाँ पर मुझे PostCredit Scene की वजह से मूवी अच्छी भी लगी है, क्योंकि जब तक ये मूवी एंड होती है तब तक तो ऐसा ही लगता है कि बिल्कुल आम सी मूवी है ये, लेकिन जैसे ही PostCredit Scene हमको देखने को मिलता है तो यहाँ पर चीजें पूरी की पूरी कंफ्यूजन से भर जाती हैं और तब आपको जाकर बार बार चीजें देखनी पड़ती हैं, एक एक चीज आपको ध्यान से सुननी पड़ती है। अब देखो एक और सिंपल सी थ्योरी ये आती है कि जब यहाँ पर Asuka ने पूरा का पूरा गेम कंप्लीट कर दिया तो उसकी जो पिक्चर थी वो वहां पर न्यूज़पेपर के अंदर आ गई थी, यानी कि वो आठ साल की उम्र में ही खत्म हो गई और वो प्रेजेंट से पूरी तरह से खत्म हो गई, यानी कि जनरल पब्लिक को उसके बारे में कुछ भी याद नहीं रहेगा, वो हमेशा लोनली और इनविजिबल रहेगी। एंड ऑब्वियसली जो उसके साथ में ये गेम खेल रहे थे उनकी मेमोरीज भी वाइप आउट हो चुकी हैं। लेकिन हुआ ये कि Asuka और उसके बॉयफ्रेंड ने यानी कि Takahiro ने समहाउ इस सिस्टम को हैक कर लिया, क्योंकि उसने उसको अपना बैच पहले ही दे दिया था, क्योंकि उस लाइब्रेरियन ने सारी बातें पहले ही बता दी थी। क्योंकि जो इस गेम को कंप्लीट करते हैं और इस टाइमलाइन से मिट जाते हैं उनकी चीजों को देखकर उनको वापस से याद आ सकता है कि क्या हुआ था और वो कौन था। लेकिन इन्होंने यहाँ पर इस चीज को पहले ही कर लिया था और बैज को देखते ही इनको याद आ गया था कि यहाँ पर हुआ क्या। बेसिकली मुझको यहाँ पर लगता है कि ये जो लड़की यानी कि जो Asuka है यहाँ पर एक तरह से ग्लिच है। अब यहाँ पर जो ओरिजिनल मर्डरर है या फिर डेविल है वो बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि ऐसा हो, लेकिन Asuka यहाँ पर इस गेम के अंदर एक ग्लिच बन चुकी है जिसको सब कुछ याद आ चुका है और उसके दोस्तों को भी। तो मेरे ख्याल से अब आगे चलकर यही इसको हराने वाले हैं और ये जो लाइब्रेरियन है ये भी आगे चलकर काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है।
तो दोस्तों ये थी सारी की सारी इंटरेस्टिंग थ्योरीज इस मूवी से जुड़ी हुई। उम्मीद करता हूँ कि अब आपको ये मूवी अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपको थ्योरीज भी पसंद आई होंगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस लूप के बारे में, इस PostCredit Scene के बारे में बहुत सारे लोगों ने बात ही नहीं करी है, यानी कि किसी ने भी इस मूवी को डिटेल में कवर नहीं किया, तो इसके लिए तो एक लाइक जरूर बनता है। और यार मैंने इंस्टाग्राम पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज डाली है, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो क्या कर रहे हो यार, जल्दी से जाकर देख लो। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन comment में मिल जाएगा। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।